बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो आज हम आटे के साथ बहुत ही crispy और बहुत ही क्रंची samosay बनाएंगे आलू वाले। डो कैसे बनानी है, फिलिंग कैसे तैयार करनी है, samosay की पॉकेट बनाने का सबसे asaan tarika कौन सा है, मतलब कि आज की तीन से चार मिनट की वीडियो में इंशाल्लाह आप कंप्लीटली घर की चीज़ों से शानदार किस्म का samosa तैयार करेंगी। Recipe बहुत आसान है, बस आपने स्टेप्स को ध्यान से फॉलो करना है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे हाफ कप हमने लेना है घी का, इसको मैंने मेल्ट कर लिया है। घी ही आपने लेना है, कुकिंग ऑयल भी यूज़ हो सकता है लेकिन घी के रिजल्ट्स अच्छे होते हैं। वन टीस्पून नमक जाएगा, ज़्यादा आपको लग रहा है लेकिन इतना ही ऐड करेंगे। एक चुटकी अजवाइन की और हाफ टी स्पून ज़ीरा साबुत, इन दोनों चीज़ों को मसल के ऐड करना है। इन दोनों के बगैर डो का टेस्ट कभी भी नहीं बनता, ठीक है। अच्छे से इसकी कर लेंगे मिक्सिंग। और तीन कप यहाँ पे हमने फाइन आटा, जो वाइट आटा होता है वो वाला लेना है, ठीक है। आप लाल आटा भी ले सकती हैं लेकिन वाइट आटे से जो है वो क्रिस्प और खूबसूरती जो है वो ज़्यादा आती है, ठीक है। अच्छे से अब इसको हम कर लेंगे मिक्स और आपने एक सख्त सी डो बनानी है, ठीक है। मैं फिर से बता दूं, इसमें आपने बिल्कुल भी गलती नहीं करनी। नीम गर्म पानी ले लें लेकिन आपने डो सख्त सी बनानी है, ठीक है। जितनी सख्त डो होगी उतनी आपको आगे जाके आसानी होगी, ठीक है। अब आपने इसको स्टे दे लेना है कोई दस से पंद्रह मिनट का। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे हमारे पास हैं आलू हाफ के जी, इनको मैंने बॉयल करके छील लिया था। अब इसमें हम प्याज ऐड करेंगे, तो एक दरमियाने साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ इसमें ऐड कर देंगे। ये लें जी, ये बिल्कुल जो रेस्टोरेंट पे बनते हैं ना samosay, उसी की recipe है, ठीक है। वो कुकिंग के बगैर ये डो बनाते हैं, ये फिलिंग बनाते हैं। हरी मिर्चें तीन से चार बड़ी कटी हुई, हरा धनिया दो से तीन चम्मच जाएगा। वेजिटेबल्स काफ़ी हैं, ट्रेडिशनल यही चलती हैं। डेढ़ टीस्पून हम इसमें नमक ऐड करेंगे और लाल मिर्च का पाउडर भी इसमें हम डेढ़ टीस्पून ही ऐड करेंगे, ठीक है। और बाकी चीज़ें यहाँ पे हमारे पास हल्दी है, हल्दी इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून। अच्छा, हल्दी का इस्तेमाल टेस्ट के लिए कम और हेल्थ के लिए ज़्यादा होता है, तो इसको अपने इस्तेमाल में ज़रूर रखा करें। हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे। आ, काली मिर्च ये जाएगी एक चुटकी काफ़ी होगी। और ये है हमारे पास अजवाइन, ये भी एक चुटकी ऐड कर देंगे। और जो खुश धनिया है ना, ये हम साबुत ही ऐड करेंगे, ठीक है। ये बहुत अच्छा लगता है samosay के अंदर। अब आपने इसकी कर देनी है मिक्सिंग, बहुत ज़्यादा आपने इसको मिक्स नहीं करना, ठीक है, हल्का सा मिक्स करना है। और आलूओं की फीलिंग यही होती है। यहाँ पे हमने जो है एक छोटा सा पेड़ा बना लेना है, ठीक है। याद रखिएगा इस पेड़े से हमने दो samosay बनाने हैं, ठीक है, एक नहीं बनाना। तो छोटे से साइज़ का पेड़ा लेंगे, अच्छे से हम इसको बेल लेंगे। इसको आपने बिल्कुल गोल नहीं बेलना, ठीक है, थोड़ा सा लंबाई में इस तरह से, ये देखिए आप। और ये क्योंकि हार्ड है तो बहुत ही आसानी से हो जाएगा। ये लीजिए, बारीक हम इसको बेलेंगे, मोटा नहीं आपने रखना वरना ये खस्ता नहीं बनेगा, ठीक है। इसी तरह से हमने ये रोटियाँ बना ली हैं सारी, तो तकरीबन ये दस से बारह रोटियां हैं। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। आप देख लें इसकी जो साइज़ है वो कैसा है, लंबाई में ये थोड़ी सी ज़्यादा है, ठीक है। अब बीच में बिल्कुल सेंटर में हम इसको कट कर लेंगे। और ये देखें, अब यहाँ पे पॉकेट बनाना बहुत आसान है और ये पॉकेट इंशाल्लाह खुलेगी भी नहीं, मैं आपको बहुत ही आसानी से बताऊंगा।
एक पीस लेंगे हम और इसकी बाइंडिंग के लिए, जोड़ने के लिए हमें पानी चाहिए सादा, ठीक है। एक कोना उठाएंगे, बिल्कुल सेंटर में आपने उंगली रखनी है, हाथ, ठीक है, सेंटर में रखेंगे। उसके बाद अपर साइड पे हल्का सा पानी लगा देंगे और दूसरा जो साइड है उसको पकड़ के इसके ऊपर रख देंगे, दो सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर, और अच्छे से दबा के लॉक कर देंगे। इंशाल्लाह ये खुलेगा नहीं। याद रखिएगा जो बाज़ार की हम samosa पट्टी लेते हैं ना, उसको जोड़ने के लिए हमें मैदे की लेई बनानी पड़ती है, और जो घर पे हम ये पट्टी बनाते हैं यहाँ पे खाली पानी भी काम कर जाता है, ठीक है। अब घर पे हम samosay बना रहे हैं तो भरकर इसमें हम फिलिंग ऐड करेंगे, कोई कंजूसी नहीं करेंगे जिस तरह से रेस्टोरेंट्स वाले करते हैं। और फिर पानी ऊपर लगा के अच्छे से आपने इसको लॉक कर देना है, ठीक है। ये देखिए बहुत ही आसानी से हो जाएगा। और ये जो कटिंग है ये बीच में आनी चाहिए बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल प्रोफेशनली। और ये नीचे वाला जो पोर्शन है ये हाफ इंच का आपने रखना है ताकि अच्छे से ये crispy हो सके। मैं आपको फिर दिखाता हूँ। हाँ, बिल्कुल दरमियान में उंगलियाँ रखनी है, पानी ऊपर लगाना है, दूसरा पल्ला ऊपर रखना है। इसी तरह अगर आप टेबल पे या प्लेट में रख के करेंगे ना तो आपसे पॉकेट बहुत आसानी से बन जाएगी, ठीक है। तो ये देखें हम अच्छे से इसको लॉक कर देंगे, उसके बाद फिर से फिलिंग जो है वो ऐड कर देंगे। अब इसको आपने पकाना कैसे, यहाँ पे इसको आप फ्रीज़ भी कर सकती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर हमने इसको फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्लेम नहीं होना चाहिए वरना ये जल सकते हैं। हमने इनको खस्ता करना है, इसलिए हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर अच्छे से फ्राई करेंगे। जब ये इस तरह के हो जाएंगे उसके बाद हम निकालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बढ़ते दूसरे हमारे मकानों में प्यार दोस्तों शानदार aloo ke samosay, खस्सा aloo ke samosay, halwai style aloo ke samosay, yummy and tasty recipes के लिए, रमज़ान recipe के लिए, इफ्तार recipe के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआओं में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।